ये देखिए कितना अच्छा chicken pakoda बन के तैयार हुआ है। मेरा बच्चा लोग खूब पसंद करता है। आप भी बनाइए chicken pakoda. इसके लिए चिकन का गुद्दा ले लेना है और उसको छोटा छोटा पीस कर देना है। छोटा पीस करने के बाद हल्दी, उसमें जीरा, गोलकी, मिर्चा पाउडर डाल देना है। स्वाद अनुसार नमक डाल लेना है और इसके बाद चिकन मसाला डाल लेना है। हम तो डेढ़ पैकेट डाले हैं, आप एक पैकेट भी डाल लीजिएगा। इसके बाद मिला लेना है और ध्यान रखिए कि पानी नहीं मिलाना है इसमें, ताकि गुद्दा में मसाला अच्छा से चिपक जाए और टेस्टी हो। जब अच्छी तरह मिल जाए तो इसमें कॉर्नफ्लावर डाल देना है। जितना चिकन है उसी के अनुसार आप कॉर्नफ्लावर मिलाइए और खूब अच्छा से उसको मिला लीजिए। मिलाने के बाद देखिए कितना अच्छा से मिक्स हो गया है और सारा पकौड़ी अलग अलग है। कढ़ाई में तेल डाल देना है और जब तेल गरम हो जाए तो सारा पकौड़ी को अलग अलग करके उसमें डाल देना है और उसको अच्छी तरह से चलाना है। इसको दो मिनट तक मध्यम आंच पे लाल करना है। लाल करने के बाद गैस को तेज कर लेना है। तेज करने से क्या होता है कि पकौड़ी में जो भी तेल समा हुआ है वो निकल जाता है और उसके बाद फिर पकौड़ी को निकाल लेना है। इसके बाद चख के देखिए, फिर बोलिएगा, वाह, क्या बात है। अगर ये पकौड़ी खाने में आपको टेस्टी लगा तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा।